हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो SEBI का सर्कुलर आया उसके अकॉर्डिंगली किस तरीके के ट्रेडर्स को प्रॉफिट होगा और किस तरीके के ट्रेडर्स को दोस्तों नुकसान झेलना पड़ सकता है। तो दोनों कैटेगरी के ट्रेडर्स के बारे में दोस्तों बात करूंगा और बताऊंगा दोस्तों कि कैसा बदलाव, अगर वो बदलाव दोस्तों आप अपने अंदर करेंगे तो आप दोस्तों अपने लॉसेस को प्रॉफिट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि बदलाव बदलाव बहुत जरूरी है और SEBI के सर्कुलर के हिसाब से आपको भी अपने ट्रेडिंग स्टाइल में थोड़ा सा बदलाव करने की जरूरत पड़ सकती है, क्योंकि बदलाव ही दोस्तों आगे बढ़ने का एक कदम होता है। तो ये जो वीडियो है आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा। तो अब मैं ज्यादा समय ना लगाते हुए आपको बताना चाहूंगा कि किस तरीके के ट्रेडर्स को नुकसान और प्रॉफिट हो सकता है। तो पहले मैं बात करूंगा नुकसान की कि कौन से ऐसे ट्रेडर है जिनको इनका इफेक्ट ज्यादा देखने को मिल सकता है। पहले ट्रेडर की कैटेगरी वो हो गई जो कम मार्जिन से काम करते हैं, यानी कि कम मार्जिन से वो लेवरेज लेके ज़्यादा ट्रेड बनाते हैं। जैसे कि किसी के पास पाँच हज़ार का मार्जिन है, दस हज़ार का, बीस हज़ार का, तीस हज़ार का, तो वो क्या करते हैं दस बीस हज़ार रुपये से वो लाख दो लाख की पोजीशन बना लेते हैं, क्योंकि आपको पता है ब्रोकर जो लिमिट है वो खुल के देता है और उसके हिसाब से आप क्या करते हैं कि आप अपने पैसे को कि आप एक या दो दिन में उसको डबल करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपके अकाउंट में दस हज़ार है और ब्रोकर ने आपको टेन टाइम्स की लिमिट दे दी, तो उसमें आप क्या करेंगे कि आप एक लाख के शेयर खरीद लेंगे और उस दिन जो पोजीशन आपके फेवर में गई तो आप उस दिन मोटी रकम कमा लेते हैं और इसी तरीके से नुकसान भी आपको देखने को मिलता है। अब आपको पता है कि आप इस तरीके से अगर ट्रेड बनाते हैं तो कभी बार आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होता है, कई बार आपको नुकसान भी झेलना पड़ सकता है। और आपको ये अच्छी तरीके से मालूम है कि बिना लेवरेज के काम करने में उतना मजा नहीं आता। आपको पता है कि आपके अकाउंट में दस हजार है तो दस हजार के शेयर ले लेते हैं आप और पोजीशन आपके फेवर में भी जाती है तब भी इतना बड़ा प्रॉफिट देखने को नहीं मिलता और अगेंस्ट जाती है तब भी इतना बड़ा नुकसान देखने को नहीं मिलता कि अगर मार्केट उसी रेट के आसपास क्लोज होती है तो उसके अकॉर्डिंगली आप क्या करते हैं, मार्जिन लेते हैं। आप इंटरडे में भी मार्जिन लेके भी काम कर सकते हैं। तो जैसे अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं खुद एक ट्रेडर हूं और मैं काफ़ी टाइम से ट्रेडिंग कर रहा हूं और मैं भी लेवरेज लेके काम करता हूं। और आपको पता है कि मैं बारह साल से ट्रेडिंग कर रहा हूं, नौ साल से मैं पढ़ा रहा हूं और मैं टेक्निकल चार्ट के अकॉर्डिंगली ट्रेड करता हूं और मुझे भी लेवरेज लेना यानी कि लिमिट लेना काफ़ी पसंद है। बट अभी मैं बताना चाहूंगा कि SEBI के सर्कुलर के हिसाब से अब जो लिमिट जो पहले मिलती थी अब वो उतनी नहीं मिली करेगी। अब वो फेजेस में दोस्तों आपको लिमिट मिलेगी। आपको पता है दोस्तों SEBI के सर्कुलर के अकॉर्डिंगली मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है कि जिसमें मैंने आपको बताया है कि SEBI के सर्कुलर के बारे में, इसके साथ साथ बताया है कि मार्जिन के बारे में आपको बताया है, इक्विटी के मार्जिन, एफएनओ के मार्जिन में, और साथ साथ बताया कि इसका इंपैक्ट मार्केट में क्या देखने को मिल सकता है। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में वो मेरी वीडियो जाके आप चेक कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे नुकसान की बात करूंगा तो आपको जैसे कि मैंने अभी बताया है कि उन तरीके के ट्रेडर को नुकसान देखने को मिल सकता है जो लेवरेज लेके यानी कि लिमिट लेके, एक्स्ट्रा लिमिट लेके ट्रेड करते थे। अब वो लिमिट आगे धीरे धीरे बंद हो जाएगी और फर्स्ट सितंबर के बाद तो वो लिमिट पूरी तरीके से बंद हो जाएगी। तो उसमें आपके पास जितना फंड होगा उतने फंड की आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। यानी कि जो आप कैरी फॉरवर्ड में ट्रेडिंग करते थे, जो swing trading आप करते थे, swing trading के लिए आपको पूरा अमाउंट देना पड़ता था, तो सेम चीज अब आपको इंट्राडे में देखने को मिल सकती है।
चाहे आप एफएनओ में ट्रेड करें, चाहे आप इक्विटी मार्केट में ट्रेड करें, तो उसमें उन लोगों को नुकसान ज़्यादा होगा जो उनके पास फंड काफ़ी कम है। अब यहाँ पे दूसरा जो नुकसान होगा दोस्तों वो गवर्नमेंट को होगा। गवर्नमेंट को नुकसान इसलिए होगा जो कि मैं कल की वीडियो में बताया था, यानी कि जो एसटीटी पे करनी पड़ती थी, एसटीटी से क्या होता था कि जो टैक्सेस जो थे गवर्नमेंट को मिलते थे अब वो काफी कम हो जाएंगे। तो दूसरा जो नुकसान है वो इंडियन गवर्नमेंट को फेस करना पड़ सकता है। अब यहाँ पे जो तीसरा जो नुकसान है वो होगा मार्केट के ऊपर। मार्केट में जो वॉलेटिलिटी है पूरी तरीके से कम हो जाएगी। अब आपको पता है मार्केट को कौन चलाता है, मार्केट को हम जैसे लोग ही चलाते हैं, जो रिटेलर ट्रेडर्स आम एक आम जनता होती है वही बाइंग और सेलिंग करती है। तो ठीक है, उनका वॉल्यूम मार्केट में ज़्यादा होता है। अब आपको पता है कि पूरा मार्जिन आपको देना पड़ेगा, तो वॉल्यूम्स ऑलरेडी मार्केट में काफ़ी कम हो जाएंगे। तो वॉल्यूम कम होने की वजह से क्या होगा, तो मार्केट में जो मूवमेंट होती है वो काफ़ी मार्केट में कम हो जाएगी। जब मूवमेंट मार्केट में कम होगी तो दोस्तों मार्केट पूरी तरीके से ड्राई हो जाएगा। ड्राई होने की वजह से क्या होगा दोस्तों, एक मोमेंटम है मार्केट में नहीं मिल पाएगा। जैसे आप कभी कोई शेयर बाय करते हैं तो तीन चार परसेंट की एकदम से वो उसमें बढ़त देखने को मिल जाती है, तो वो पहले से काफ़ी कम हो जाएगी। अब पांचवा जो नुकसान है दोस्तों जो ट्रेडर्स को फेस करना पड़ेगा वो ये है कि मार्केट में ऑप्शन बाइंग ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब ऑप्शन बाइंग बहुत सारे लोग करते हैं, कई लोगों को ऑप्शन बाइंग करना पसंद है। तो यहाँ पे कहना चाहूंगा ऑप्शन बाइंग में फिलहाल कोई चेंजेस नहीं हुए। ऑप्शन बाइंग जो पहले से चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा, सेम रहेगा वो। तो ऑप्शन बाइंग मार्केट में ज्यादा बढ़ जाएगी और ऑप्शन बाइंग जब आप करेंगे और मार्केट में वॉल्यूम नहीं होगा तो वहां पे आपको प्रीमियम का लॉस हो सकता है। कहने का मतलब दोस्तों मेरा है, एग्जांपल के तौर पे अगर आपने निफ्टी बैंक निफ्टी या किसी स्टॉक में कोई ट्रेड बनाया, यानी कि आपने उसको ऑप्शन बाय करा, चाहे कॉल ऑप्शन बाय करा चाहे पुट ऑप्शन बाय करा। अब आपने कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन क्यों बाय करा, उसका सबसे बड़ा रीजन, सबसे बड़ा रीजन ये रहेगा क्योंकि आप पूरा मार्जिन एफएनओ या इक्विटी में नहीं दे सकते। तो आप क्या करेंगे, उसकी ओटीएम की कॉल या ओटीएम की पुट ज्यादातर बाय करेंगे। एट द मनी की भी कर सकते हैं, बट आप ओटीएम की करेंगे, उसका रीजन क्या है, क्योंकि उसमें आपको मार्जिन कम देना पड़ सकता है। अब मार्केट में मूवमेंट ही नहीं है, मार्केट में मोमेंटम ही नहीं है, तो उसमें क्या होगा कि थीटा डिके होगा। थीटा डिके की वजह से क्या होगा, आपको नुकसान ज्यादा फेस करना पड़ सकता है। अब निफ्टी और बैंक निफ्टी की वीकली एक्सपायरी है। अब निफ्टी और बैंक निफ्टी की वीकली एक्सपायरी की वजह से आप क्या करेंगे, निफ्टी और बैंक निफ्टी में ज्यादा ट्रेड आप बनाने पड़ जाएंगे, तो वहां वहां पे आप ज्यादा से ज्यादा ट्रेड आप बनाएंगे। और आपको पता है ऑप्शन बाइंग में 95% लोगों को नुकसान होता है, क्योंकि मार्केट में मूवमेंट नहीं होगी तो थीटा डिके की वजह से प्रीमियम डिके होंगे उसके, तो जिसकी वजह से आपको अच्छा खासा नुकसान देखने को मिल सकता है। तो वहां पे मैं कहना चाहूंगा रिटेलर्स को, मुझे जो लगता है वॉल्यूम ना होने की वजह से उनको ऑप्शन बाइंग में बड़ा नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने आपको नुकसान बताया कि SEBI के सर्कुलर के हिसाब से किस किस तरीके के आपको नुकसान देखने को मिल सकते हैं। और जो सबसे बड़ा नुकसान है वो ऑप्शन बाइंग का है, क्योंकि कई लोग ये सोचते हैं कि ऑप्शन बाइंग हम सस्ते में कर लेते हैं और जब मार्केट में हमारे फेवर में मार्केट जाता है तो उसमें हमें अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, बट मार्केट में जब वॉल्यूम ही नहीं होंगे तो वॉल्यूम ना होने की वजह से क्या होगा कि आपको ज़्यादातर लॉसेस फेस करने पड़ सकते हैं। तो ये जो नुकसान है जो मैंने आपको बता दिया, जो ट्रेडर्स के हित में नहीं है। अब जो दूसरे ट्रेडर्स की बात करता हूं उनके बारे में कहना चाहूंगा। एक तो इन्वेस्टर हैं दोस्तों, जिनको इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं और वो पूरा अमाउंट पे करते हैं, उसका पूरा मार्जिन पे करके ही वो क्या करते हैं, वो शेयर्स को परचेज करते हैं, उसको इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा।
हाँ, थोड़ा सा वॉल्यूम मार्केट में ड्राई होंगे तो जो रिटर्न उनको थोड़े से जल्दी मिलते थे वो थोड़े से लेट मिलेंगे। तो दूसरा जो फायदा होगा वो सबसे ज्यादा होगा ऑप्शन राइटर्स को। ऑप्शन राइटर्स को इसका क्या फायदा होगा? अब आपको पता है कि ऑप्शन राइट यानी कि जब उन्हें लगता है कि मार्केट तेज होगी तो वो पुट सेल करते हैं, उन्हें लगता है कि मार्केट नीचे जा सकती है तो वो क्या करते हैं, कॉल सेल करते हैं। और जब उन्हें लगता है कि मार्केट में कोई मूवमेंट नहीं है तो वो क्या करते हैं, स्ट्रैंगल पोजीशन को भी सेल कर देते हैं। स्ट्रैंगल पता है आपको क्या होता है दोस्तों, जो ऊपर की कॉल और नीचे की पुट सेल कर देते हैं, और मार्केट जब रेंज में होती है तो दोनों जगह से वो क्या करते हैं, प्रीमियम रिसीव करके उसका बेनिफिट उठा लेते हैं। तो यहाँ पे जो ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन राइटर को, क्योंकि ऑप्शन राइट करना बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि जब आपको लग रहा है कि मार्केट में मूवमेंट नहीं है और आप ऑप्शन राइट करते हैं तो आप पूरा का पूरा प्रीमियम कई बार रिसीव कर लेते हैं। जब आपको पता है पोजीशन आपके फेवर में जा रही है तब भी आप उसका बेनिफिट उठाते हैं, और अगर प्राइस उसी रेट में खड़ा है और ज्यादा मूवमेंट नहीं हो रही है तब भी आप उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा जो प्रॉफिट देखने को मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन राइटर को, और ऑप्शन राइट करके वो ज्यादा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि जब मार्केट में वॉल्यूम्स ड्राई होते हैं, मार्केट में मोमेंटम नहीं होता, मूवमेंट नहीं होती, तब ज्यादा पैसा जो कमाता है वो ऑप्शन राइटर कमाता है। अब यहाँ पे कहना चाहूंगा कि आप किस तरीके के बदलाव कर सकते हैं। बदलाव दोस्तों आपको पता ही है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं कि बदलाव बहुत जरूरी है। जब कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो हर आदमी को बदलाव करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हम जैसे पहले से चलते आ रहे हैं आगे भी हम वैसे चलते रहेंगे। हमें मार्केट के अकॉर्डिंगली अपने अंदर कुछ चेंजेस लाने बहुत ज्यादा जरूरी है। अब मैं चेंजेस के बारे में दोस्तों बात करना चाहूंगा कि किस तरीके के चेंजेस आप कर सकते हैं। तो आप अपने आप को कन्वर्ट कर दीजिए किसमें, ऑप्शंस में, और आप कोशिश करिए कि आने वाले टाइम पे आप ऑप्शन राइटिंग करें। अब ऑप्शन राइटिंग के हिसाब से दोस्तों बताना चाहूंगा कि जरूरी नहीं है कि ऑप्शन राइटिंग आप सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी के वीकली एक्सपायरी में करें, आप चाहे तो स्टॉक्स में भी ऑप्शन राइटिंग कर सकते हैं। और आपको लग रहा है कि मार्केट में मूवमेंट नहीं है, ज्यादा मार्केट में मोमेंटम नहीं पकड़ पा रहा, तो आप क्या कर सकते हैं, आप बहुत सारी ऐसी स्ट्रेटेजीज हैं ऑप्शंस की जिसका आप यूज करके अच्छा खासा बेनिफिट उठा सकते हैं। हाँ, एक चीज है कि उसमें आपको मार्जिन ज्यादा देना पड़ सकता है, बट दोस्तों उसमें प्रॉफिट के चांसेस भी ज्यादा होंगे। आपको एक चीज बता देता हूं कि अगर आपको ऑप्शन की अच्छी नॉलेज है, आपको technical analysis और ऑप्शन की अच्छी नॉलेज है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप टेक्निकल चार्ट्स को देख के आप ऑप्शन में स्ट्रेटेजीज बना सकते हैं जिसमें आपको मंथली 5 टू 10% का अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। अब हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि हम लेवरेज लेके काम करते हैं। लेवरेज लेना गलत बात नहीं है, अगर आप कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं, अगर आप स्टॉप लॉस लगा के काम कर रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप लेवरेज ले सकते हैं। बट यहाँ पे मैं बात करूंगा उस तरीके के लोगों की जो जिनको ना technical analysis आता है, वो किसी के कहने पे या फिर खुद के लगने पे कि मुझे लग रहा है स्टॉक बढ़ सकता है, वो क्या करते हैं, वहां पे एक्स्ट्रा लिमिट लेके पोजीशन बना लेते हैं, जिससे क्या होता है कि पूरा का पूरा जो फंड होता है उनका एक या दो दिन में खाली हो जाता है। तो मैं कहना चाहूंगा कि आप अगर इस तरीके की ट्रेडिंग करते हैं तो इस तरीके की ट्रेडिंग ना करके आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली आप ऑप्शन राइटिंग की तरफ आ सकते हैं।
ऑप्शन राइटिंग में आपका मार्जिन तो आपको ज्यादा देना पड़ता है, बट अगर मैं बात करूंगा 5 से 10% की रिटर्न की, तो दोस्तों अगर आप technical analysis और ऑप्शन का मिश्रण कर लेते हैं तो आप इतना रिटर्न मार्केट से निकाल पाएंगे। बट हमारी प्रॉब्लम क्या है, हमें तो चाहिए डबल, एक दिन में पैसा डबल होना चाहिए हमारा। एक दिन में डबल पैसा तो नहीं होता, बट आप डबल नुकसान जरूर कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कहना चाहूंगा अब आपको बदलने की जरूरत है। अब आप ऑप्शन राइटिंग की तरफ आ जाइए, ऑप्शन राइटिंग करना आप स्टार्ट कर दीजिए, अब ऑप्शन को सीखना स्टार्ट कर दीजिए। ऑप्शन की बहुत सारी स्ट्रेटेजीज होती हैं, 20 टाइप्स ऑफ स्ट्रेटेजीज होती हैं जिसको आप सीख सकते हैं, जिसके पे ऑफ्स को आप सीख सकते हैं। और इसके अकॉर्डिंगली अगर आप ट्रेड बनाएंगे तो आने वाले टाइम पे दोस्तों कहना चाहूंगा कि आप लंबा भी टिकेंगे मार्केट में और आपका जो प्रॉफिट होगा, अगर मैं रिटर्न की बात करूं 5 टू 10%, 15% की रिटर्न की, तो मंथली बेसिस पे दोस्तों आप अर्न करते रहेंगे और आप मार्केट में लंबा टिक भी सकते हैं। तो ये बदलाव जो है दोस्तों मैंने आपको बता दिया, मैंने आपको बता दिया किस तरीके के नुकसान हैं जो इस सर्कुलर के बाद देखने को मिल सकते हैं और किस तरीके के जो प्रॉफिट हैं, किस तरीके के ट्रेडर इसमें किस तरीके का प्रॉफिट ले सकते हैं। तो मैंने आपको बताया किस तरीके का बदलाव आप अपने अंदर कर सकते हैं। कई ऐसी वीडियोस हैं, कई ऐसे लोग हैं जो ऐसी वीडियोस बना रहे हैं कि intraday trading पूरी तरीके से बंद हो जाएगी, intraday trading पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगी। कई लोगों ने मेरे को कॉल भी करी, व्हाट्सअप भी करा, मैसेजेस भी लोगों ने करे और बहुत सारी मेल्स भी मैंने रिसीव करी हैं जिसमें लोग ऐसा लिख रहे हैं कि भैया intraday trading बंद हो जाएगी तो हमारा क्या होगा। तो मैं तो मैं कहना चाहूंगा intraday trading बंद नहीं हो रही, उसमें कुछ बस चेंजेस हो रहे हैं और वो चेंजेस जो हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली वो चेंजेस आपको अपने अंदर भी करने हैं। क्योंकि दोस्तों मार्केट में ना बहुत सारी अफवाह फैल रही है, अफवाह मत सुनिए। और कहना चाहूंगा अगर SEBI ने कुछ कराया तो कुछ सोच समझ के करा होगा। कई लोग ऐसे मैसेजेस आ रहे तो कह रहे थे कि SEBI तो सब कुछ बर्बाद कर देगी, SEBI रिटेल इन्वेस्टर को उड़ा देगी, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। कुछ सोच समझ के किया होगा और कुछ सोच समझ के किया है तो वो हो सकता है आपके फेवर में भी हो, और अगर आपके फेवर में है तो मैंने बता दिया कि आने वाले टाइम पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर सकती है और उसके अकॉर्डिंगली आप जो चेंजेस मैंने आपको बताए हैं वो चेंजेस अपने अंदर किस तरीके से ला सकते हैं, यानी कि ऑप्शन राइटिंग अप करना स्टार्ट कर दीजिए। तो कहना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आपको technical analysis की नॉलेज नहीं है, अगर आप technical analysis सीखना चाहते हैं तो आप जाइए www.chartanalysis.co.in, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। वहां पे जाके दोस्तों आप साइन अप करके मेरा technical analysis का जो कोर्स है वो आप परचेस कर सकते हैं, जो है एट थाउजेंड रुपीज का। मेरा ऑप्शन स्ट्रेटेजी का भी कोर्स है जो है ग्यारह हजार रुपए का, वो भी दोस्तों आप परचेस कर सकते हैं। और इसका जो कॉम्बो पैकेज है वो सत्रह हजार रुपए का है। technical analysis में 28 वीडियोस है, 10 आवर्स का कोर्स है जिसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई और साइकोलॉजी सिखाई गई है। दूसरा आ, मेरा जो ऑप्शन स्ट्रेटेजी का कोर्स है 15 आवर्स का दोस्तों वो कोर्स है जिसमें आपको basic option, option chain, Greeks, 20 types of strategies, उसके पे ऑफ्स, आईवी को कैसे कैलकुलेट करते हैं, सारी चीजें दोस्तों सिखाई हुई हैं। साथ साथ कहना चाहूंगा संडे को मैं फ्री वेबिनार करता हूं, जो मेरे कोर्स के स्टूडेंट है, अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो संडे का वेबिनार आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। इसके साथ साथ मैं आपको अपना पर्सनल टेलीग्राम चैनल देता हूं, और बताना चाहूँगा, अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों मैं मीटअप भी रखता हूँ, जिसमें आपको कोई भी डाउट होते हैं फेस टू फेस हम क्लियर कर लेते हैं। तो कहना चाहूँगा, अगर आप भी मार्केट में मास्टरी करना चाहते हैं आने वाले टाइम पे, तो आप टेक्निकल और ऑप्शन के साथ ही काम करिए, क्योंकि मार्केट में जो बड़े ट्रेडर्स हैं वो भी टेक्निकल के साथ ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं, उसके अकॉर्डिंगली मार्केट में अच्छे खासे रिटर्न जनरेट करते हैं। तो कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक Angel Broking में अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं कराया तो नीचे लिंक है Angel Broking का, वहां पे जाके Angel Broking में अपना डीमेट अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं। और ये जो डीमेट अकाउंट है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। Angel Broking की सर्विसेज बहुत ही अल्टीमेट है, बहुत ही अच्छी सर्विसेज है। मेरी जो ट्रेडिंग है मैं भी Angel Broking के साथ ही करता हूँ, क्योंकि मैं भी एक ट्रेडर हूँ। और कहना चाहूंगा कि अगर आप नीचे दिए गए लिंक के थ्रू Angel Broking में अपना फ्री डीमेट अकाउंट ओपन कराते हैं तो संडे का वेबिनार भी आपको फ्री मिलेगा और एक महीने तक आपको कोई भी ब्रोकरेज नहीं देनी पड़ेगी। तो आशा करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।